इलो फ्रैंस वेल्कम ई स्टेडी गाईज आप लोगों का जुतने एडमिशन को लेके बहुत जादा ज्यादा करना है बहुत ज्यादा प्रोब्लम हो रहा है कोई कह रहा है कि मेरा लोग इन नहीं हो रहा है कोई कहए होगा क्या करेंगे कब कॉट्बंट का यहीं करना मुझे admission को लेके था कि आपका process कैसा होगा आपको कब करना है किस बैसे इस पर आपका कौन सा document upload होगा ठीक है guys website पे सब कुछ दिया हुआ सारा solution दिया हुआ यहां तक कर दिया गया है कि कोई documents आपके पस नहीं है अगर यहां कोई error है कोई mistake है तो उसके लिए भी आपको मौका दिया जाएगा कि यह documents आपका mistake हो गया फिर से upload किजिए यह सारी चीज़ आपको बताया गया है website पे लेकिन आप लोग अभी तक पढ़ नहीं पाया है कुछ स्टूडेंट ऐसे है ना तो कोई दिकत नहीं में इस वीडियो में सारा डाउट जितना भी आपको confusion है जितना डाउट आपको admission को लेकर कि मेरा कैसे होगा मेरा किस list में आएगा मेरा इतना rank होने पर मेरा कौंसा list पर नाम आएगा यह सारा confusion आपका clear हो जाएगा ठीक है इस इस वीडियो को end तक जरूर देखिएगा जो भी student का अभी तक admission नहीं हुआ admission करना है फर्म लिस्ट जो है आपका नहीं आया आपका admission schedule नहीं आया है कि कब-कब से जो है क्या process है अभी वह सब नहीं आया तो आप इस वीडियो को end तक जरूर देखिएगा ओकी गाइस चैनल प बताते हैं जो आपके लिए questions वगरे जो mock test वगरे provide करते काफी बहतर होता है ना काफी सरह students का review भी अभी तक मिल चुका मुझे personally मिला है बहुत अच्छा रहा इस बार का result बहुत बढ़िया रहा है उमीद करते है कि next जो है उसमें भी बहुत अच्छा होगा ठीक है तो चले आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो लेसे स्टार्ट मैं आगी हूं वेबसाइट पर आपका जितना भी queries है सब का solution यहां है admission को लेके जितना भी आपको confusion है सब कुछ यहां बताया गया है तो चले मैं आपको एक एक करके दिखा रहा हूं कल भी मैंने same चीज किया था आपको मैं बता दे रहा हूं ठीक है देखिए login जो है आपका यह वाला website पर होगा admission portal online counseling portal जो है website यह जो link है इस पर click करेंगे तो simply आपको login करने बोलेगा login करने के बाद login करते ही जो है उसके just जो है next आपको documents upload करने का option आ जागा फिर जितना document है सारा upload करना होगा उसके बाद नहीं मोगर जो चीज में form है वो सब भढ़ने का option आ जाएगा ठीक है तो एक हम schedule लेंगे फिर हम बात करेंगे इस पर ओके तो चलिए उपर वाले option पर यहां पर click किया display of firm list firm admission list firm list मतलब admission list ही समझ सकते है ठीक है firm list में सब कुल बता आया जाता है schedule होगा रहे देखिए अभी किसका किसका आया agriculture science engineering technology life science यह सारा कोर्स का अभी तक आ गया है faculty of science का आया है है ना diploma engineering and dyni madrasah यह सब का आया है okay senior secondary school में से humanities school और arts यह सब का भी आ गया है साइध है ना मैं रूक एक मिनिट चेक कर लेते हैं एक मिनिट गए देखिए senior secondary में किसका किसका आया है तो देखिए लगबख सब का firm list आ गया है commerce का boys का छोड़ गया ठीक है बाकी सब का आ गया है तो अब देखिए मैं faculty of science को यहां पर जा रहा हूं यहां पर देखिए यहां अभी तक कोई firm list नहीं आया है और सिर्फ यहां प को जो है यहां पर open कर रहा हूं उसके बाद यहां देखिए कितना सारा format भी है firm list का यह सारा आएगा जहां तक जरूरत होगा वहां तक आएगा पहला आएगा दूसरा आएगा तीसरा आएगा चवता आएगा और किसका किस list में नाम आएगा यह भी आपको इस वीडियो में समझ मैं आएगा ठीक है बने दिएगा तो चले किलिक करते हैं इस schedule को पहले देखते गाइस देखे कल मैं जो वीडियो बनाया था ना कुछ बच्चे उसी वीडियो को देख करके login करना start कर दिये थे तो देखिए यहां पर यह कली का सायथ वही वाला PDF ओपन हो गया ना schedule है मैं फिर सी यहीं पर समझा रहा हूँ यह गलती है खैर कोई दिक्कत नहीं है कल ही वाला पिरिट लेकिन यह मैं आपको अच्छा से बता रहा हूँ थी कि यह बाइस नॉमबर से चोबीस नॉमबर डेट दिया था यह उस course का यह यहां पर कैसे login कर रहे है उस portal में जो login करन अब यह सी का आप एंट्रेंस दें तो आप कर रहे हैं बताए मुझे क्यों कर रहे हैं अभी आपको नहीं कर रहा है जब तक आपको अभी आपको नहीं करना जब तक आपको यह date पताना चल जाए कि मेरा login करने का मेरा यह सारा जो काम है देखो registration login documents upload choice filling जो है जितना सारा काम यह सारा काम जब तक आपका date ना आ जाए इसका आपको कब करना है उसके उससे पहले आप क्यों कर रहे हैं मुझे बताए तो कहां से होगा login भाई नहीं होगा तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आपने उसे request करता हूँ कि login बार बार नहीं करना जब तक आपको यह ना पता चल ज है कि मेरा login करने का date कब है जैसे BSC वाले का 22 नवर से 24 नवर तक login करने का date था सीम चीज आप लोहों के साथ भी होगा बाकि जितने भी courses हैं समझ रहे हैं जितने भी courses है बाकि उन सभी के साथ सेम चीज होगा क्यों नहीं समझ रहा है आप यह बार बार मैं बता रहा हर दिन ब नेक्स्ट एक मिट्ट नेक्स्ट है पचीस से सताइस नॉमबर में क्या होगा वेरिफिकेशन होगा जितना डॉकुमेंट्स था वो सबका वेरिफिकेशन होना है पचीस से सताइस नॉमबर डेट लिया है जितना यहां पर अप्लोड होगा वो सारा का वेरिफिकेशन होगा अ को आपको बता देगा कि यह डॉकुमेंट्स में आपका यह मिश्टेक है तो इसलिए यहां पर फिर री सब्मिट का डेटा आजाएगा 28 नॉबर को यह मैं बीएस्टी वाले का बता रहा हूं फिर से समझेगा बीए वाले का सेम आये का ऐसा ही जो कि हभी नहीं आया है समझते बीए वाले का भी बीए बीएललबी एलेवेंट्स जितना कलास है सबका सेम आएगा मैं यह बीएस्टी वालों के लिए बता रहा हूं फिर इसको इसको देखकर कि मत करने जाना डायरेक्ट लिए भी हूँ हूँ है ओके तो 28 नॉउम्बर को आएगा किसका यहानी री सब्म कि यहाँ पहले बाता हूं एक ही कोश्टन बार बार एक ही यह कोश्टन बार बार पूचे बता किसके क्या कर सकते हैं तो थे स constituर इसा बन ना पना इतने बेशने सेंट्र्ट में बढ़ने जा रहा है आप प्रिष्टिएए कि उन्योवर्ऩीव दॲी not in India not only ऐ है पूरे systematic way में तयार किया गया है आप कोई कोई default में निकलता है आपके documents में या कोई भी process में तो फिर से आपको मौका दिया जाता है करते हैं आप सब्सक्राइब समझ गया तो अब देखें जैसे आप लिष्ट किसका आएगा पहले इस चीज़ हम समझ लेते हैं तो जैसे जैसे आपका रैंक है उसी हिसाब से लिष्ट भी आता है पहला लिष्ट में वह लोग वैसा नहीं कि सिर्फ सेलेक्टेड लोग होंगे वैटिंग लोग भी होगा क्योंकि डॉकुमेंट्स अप्लोड सारा काम एक बार में हो जाएगा चाहे वह वह वैटिंग में हो सेलेक्टेड में हो इस पेसल कैटेगरी में हो कोई भी सबका ॐकुम्टस चीमार हो जाएगा बाकि लिस्ट आते रहे सादे रहे गाए यह अलग अलग यह आते रहेगा एमिसन लिष्ट आया तो वह से masking remains और सके लिए प्येमेंट हो गहां तो पायला लिज्ट में आपका खालग में 1000 ह runners अब जिसका rank वह वन से लेकर 500 तक selected में है तो उसका क्यों नहीं आएगा बताइए अभी बताइए तो जिसका selected है उसका पहले होगा है ना पहला list में उसका नाम हो सकता है अगर फर्म लिश्ट में बहुत ज्यादा लोगों का नाम एक पहला में आ रहा है तो आपका भी नाम आ कुछ ही कूर्स का आया है साइंस का आगया है अलेवन का आगया है यह सारे कूर्स का आगया है बाकी सब कूर्स का नहीं आया अभी तो अभी आपको नहीं लोगिन करना है नहीं कुछ करना है बिल्कुल पैसेंस बनाए बटे रखना सारा डाकुमेंट्स रेडी कर गए जिस करने बोलता है फिर से आपको सब्मिट करने बोलता है फिर री सब्मिट जो किये तो उसका वरिफिकेशन होता है उसका वरिफिकेशन होने के बाद आपका जो है फिर फिर पेमेंट करना होता है अब आपको क्या डाउट लगा आप तो मुझे नहीं रगता कि कोई डाउट ठीक है और गाइज एक आपसे request है मेरा request है कि इस video का description में एक channel का मैंने link की दिया है प्लीज उसको subscribe कर लिजेगा आप भी जो है उस channel को support की ज़रूरत है ना फिर support आप कर देंगे बन जाएगा बन जाएगा तो फिर जो है वो automatically suggestion में आ जाएगा ना वहाँ पर हम जो है आपको GS पढ़ाएंगे geography, history, policy, economy, सब कुछ पढ़ने को मिलेगा सब कुछ पढ़ाया जाएगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा comment box में भी निचे comment box आप कमेंट करने जाएगे तो वहाँ भी आपको चैनल का link मिल जाएगा वहां से भी subscribe कर सकते है या video का description चेक कर लेजाएगा वहां से मिल जाएगा ओके गई तो यही था आपके लिए I hope कि आप सब कुछ समझ गया होंगे मिलते हैं एक्स प्रेमेंट है फ्र वाचिंग